You are most welcome at our channel LAJAWAB KHANA SWAD KA NAZRANA. आज मैं लेकर आई हूँ ऐसी रेसिपी जिसके बिना कोई भी चाट, भेल, समोसा, दही बड़ा अधूरा है। जी हाँ, आज मैं बनाऊंगी imli ki khatti meethi chutney, वो भी बिल्कुल Halwai वाली जो आप मार्केट में या शादी पार्टी में खाते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, तो इससे मुझे और अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए इंस्पिरेशन मिलती है। तो इमली की ज़बरदस्त सी चटनी बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम इमली ली है। इसे आधे से एक घंटे के लिए पानी में भिगो देंगे जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाए। अगर आपके पास टाइम नहीं है और फ़ौरन से बनाना है तो आप हल्के गर्म पानी में भिगो दीजिए, तो ये 10-15 मिनट में ही सॉफ्ट हो जाएगी। तो मैंने इमली को भिगोकर और ढककर रख दिया। इमली हमारी तकरीबन एक घंटे से भीगी हुई है तो ये सॉफ्ट हो गई है। अब इसको इस तरह से हाथों से मसल कर बीज को निकाल लेंगे और अगर आपने बिना बीज की इमली ली है तो भी एक बार चेक कर लें और ध्यान से सारी बीज निकाल लें। यहाँ सारी बीज मैंने निकाल ली इमली में से, तो अब हम इसे मिक्सर में पीस लेंगे। इमली को पीसने के बाद इस तरह से एक बाउल में एक छन्नी रखेंगे और फिर इसे छान लेंगे। छानने से जो कोई रेशा वगैरह रह गया होगा तो वो निकल जाएगा और चटनी हमारी बिल्कुल स्मूथ बनके तैयार होगी। और देखिए छानने के बाद इसमें से कितने सारे रेशे वगैरह निकले हैं इमली के, तो इसे हम निकाल के हटा देंगे और हमारा बढ़िया सा स्मूथ पल्प तैयार है। अब इस इमली के पल्प को आप चाहें तो ऐसे भी स्टोर करके रख सकते हैं दाल वगैरह में या किसी और रेसिपी में यूज़ करने के लिए। अब हम स्लो फ्लेम पर एक पैन रखेंगे और उसमें डालेंगे ज़ीरा एक टीस्पून, सौंफ एक टीस्पून, साबुत धनिया एक टीस्पून और काली मिर्च आधा टीस्पून भून लेंगे। भून कर डालेंगे तो imli ki chutney का टेस्ट और भी इन्हेंस हो जाएगा, क्योंकि जब हम मसालों को भूनते हैं तो मसालों की खुशबू और भी अच्छी आने लगती है और टेस्ट तो बढ़ता ही बढ़ता है। तो अब की imli ki chutney बनाइएगा तो ये स्टेप ज़रूर करिएगा और फिर अपनी imli ki chutney का टेस्ट और खुशबू देखिएगा। स्लो फ्लेम पर जब इन मसालों की अच्छी सी खुशबू आने लगे तो फिर हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून सौंठ का पाउडर। सौंठ पाउडर फॉर्म में है तो इसलिए ये बहुत जल्दी से रोस्ट हो जाएगा, इसलिए हमने इसे बाद में डाला है। सौंठ डालकर इसे हम स्लो फ्लेम पर बस थोड़ी देर भूनेंगे जब तक कि सौंठ की खुशबू ना आने लगे। सौंठ की बहुत अच्छी सी खुशबू अब आने लगी है तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। हमारे मसाले अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब इसे ठंडा करके हम मिक्सी में पीस लेंगे।
अब नेक्स्ट हम एक कढ़ाई या भगोना चूल्हे पर रखेंगे मीडियम फ्लेम पर और इसमें बहुत थोड़ा सा ऑयल करीब वन टीस्पून डालेंगे और तेल जैसे ही हल्का सा गर्म होगा मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ टी स्पून हींग और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा। तो ज़ीरा जब चटकने लगे तो इसमें हम इमली का पल्प डालेंगे और एक से डेढ़ कप पानी भी डाल देंगे और इसे मिक्स करेंगे। और नेक्स्ट हम डालेंगे 150 ग्राम गुड़ और मीडियम फ्लेम पर गुड़ को गलने तक पकाएंगे। बीच-बीच में चम्मच को चलाते रहेंगे जिससे कि गुड़ जल्दी से गल जाए। तो चार से पाँच मिनट लगे हैं और गुड़ बिल्कुल गल गया है। तो अब बारी है imli ki chutney को चटपटा और मज़ेदार बनाने का। तो इसके लिए मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून काला नमक, हाफ़ टी स्पून सादा नमक, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च जिससे कलर बहुत अच्छा आएगा और वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। और नेक्स्ट हमने जो रोस्ट करके मसाले पीसे थे वो ऐड करेंगे। ये रोस्टेड मसाले हमारी imli ki chutney की खुशबू और जायके को चार चांद लगा देंगे। ये ट्रिक आप ज़रूर फॉलो करिएगा और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, इससे मेरी हौसला अफजाई होती है। इसे मिक्स करेंगे। अच्छा, इस चटनी को हमें तेज़ आंच पर नहीं पकाना, फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे जिससे ये धीरे-धीरे से पकेगी तो सारे मसालों का फ्लेवर चटनी में अच्छे से रिलीज़ होगा। तो मसालों को मिक्स करने के बाद अब हम सबसे लास्ट में डालेंगे 50 ग्राम चीनी। आप अगर चीनी ना भी डालना चाहें तो कोई बात नहीं, गुड़ की क्वांटिटी को बढ़ा दें। बस चीनी डालने से चटनी में शाइन और ग्लेज बढ़ जाता है और इसका टेक्सचर और भी बेहतरीन हो जाता है। तो अब इसे हम मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी हमें जो चाहिए वो ना मिल जाए। तो चम्मच को हमें थोड़ी-थोड़ी देर पर चलाते रहना है। अब हम एक पैन या कढ़ाई लेंगे और उसमें चार मगज़ या मेलन सीड्स दो टेबल स्पून डालकर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। इसे भी स्लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रोस्ट करेंगे और जब ये फूलने लगे और क्रंची हो जाए तो इसे एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। इधर पाँच से सात मिनट हो गए हैं चटनी को पकते हुए और आप देख सकते हैं कि ये गाढ़ी भी हो गई है और चम्मच पर भी इसकी लेयर आने लगी है। और अभी जब ये ठंडी होगी तो और भी गाढ़ी हो जाएगी। तो ये परफेक्ट हमारी रेडी हो गई है। वैसे कंसिस्टेंसी आपको जैसी पसंद हो आप रख सकते हैं। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और रोस्ट किए हुए चार मगज़ ऐड कर देंगे, जिससे चटनी देखने में अच्छी लगती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। आपको पसंद हो तो ज़रूर डालें, बिल्कुल मार्केट जैसा लगेगा। अब इसे मिक्स करेंगे और हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी khattimeethi imli ki chutney तैयार है।
इसका LAJAWAB कलर, टेक्सचर और शाइन देखकर ही मुंह में पानी आ जाएगा। ये imli ki chutney dahi vada, चाट, आलू की टिक्की, भेल, समोसा सभी के साथ बहुत टेस्टी लगती है। इसे एक बार बनाकर किसी एयर टाइट डिब्बे में पाँच से छः महीने रखकर फ्रीज़ में स्टोर कर सकते हैं और रूम टेम्परेचर पर इसे एक से डेढ़ महीने स्टोर कर सकते हैं। बस जिस शीशी में आप स्टोर करें वो कांच की हो और अच्छे से धोकर और सुखा कर रखें। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। इस रेसिपी को आप लोग लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए। साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए तो इससे आपको हमारी रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। Thank you very much for watching.